Hello friends, this is Gautam Pandey, welcome to Forum IAS. दोस्तों, लास्ट वीडियो में हम आपके साथ मराठा डिस्कस कर रहे थे, मराठा एम्पायर में, और मराठा एम्पायर में हमने जो पहला इंपॉर्टेंट रूलर था बालाजी विश्वनाथ, उसे डिस्कस कर लिया था। हमने देखा था 1720 में आके उसकी डेथ हो जाती है और उसके बाद उसका son Bajirao first at the age of 20 year rule करना स्टार्ट करता है। जब बाजीराव गद्दी मिलती है उस समय सिर्फ ये 20 ईयर्स का था। ऐसे में 20 ईयर से पहले भी ये बालाजी विश्वनाथ के साथ कुछ कुछ एरिया वगैरह में लड़ाई वगैरह में जाता रहता था और चीज़ों को समझता रहता था, सीखता रहता था। कहा जाता है कि ये बहुत ही कम उम्र से बहुत ही ब्रिलियंट कमांडर था और साथ ही साथ हाईली एम्बिशियस पर्सन था। हाईली एम्बिशियस पर्सन इसलिए कह सकते हैं क्योंकि उस समय ही ये पूरे के पूरे मर-, मुगलों को हराकर पूरे इंडिया पर रूल करने की सोच रहा था, जो उस समय तक बहुत ही कम रूलर ऐसे थे जो ऐसा सोच पाते थे। तो साथ ही साथ ये एक क्लेवर स्टेटमैन भी था, बहुत ही चालाक था। चालाक इन द सेंस ये चतुराई से हर चीज़ काम लेता था, कभी भी आवेश में आकर गुस्से में आकर कोई काम नहीं करता था। तो देखिए, इसे शिवाजी के बाद जो गुरिल्ला वार टेक्निक थी उसे फिर से इमर्ज करने का पूरा का पूरा क्रेडिट जाता है। तो गुरिल्ला वार टेक्निक क्या होता है थोड़ा इसे समझ लेते हैं। देखिए, गुरिल्ला वार टेक्निक में अक्सर जो एनिमी होता है उसके अगेंस्ट में दूसरे जो पार्टी होती है वो छिपकर वार करती है, कभी भी फेस टू फेस वार नहीं करती। जब आपको पता है कि आपके सामने वाला जो आपका एनिमी है आपसे ज़्यादा स्ट्रांग है, उसकी आर्मी आपसे ज़्यादा स्ट्रांग है, आपको हरा सकती है, ऐसे में छुप कर वार करना शिवाजी ने लोगों को सिखा दिया था। एक टेक्निक जो था गुरिल्ला वार, उसे डिक्लेयर किया था। जो शिवाजी का टेक्निक था गुरिल्ला वार, इसे इसने फिर से एक्सपोनेंट किया, बहुत ऊंचे स्तर पर पहुंचा दिया। आप बहुत सारी मूवियों में भी आपने देखा होगा कि छिपकर वार करना, जैसे बाजीराव मस्तानी वगैरह मूवी आई थी, आपने देखा होगा कैसे बाजीराव बोलता है कि सामने वाले आर्मी को थोड़ी पता है कि हमारे पास कितनी आर्मी है, तो हम छिपके वार करते थे और उन्हें हरा देते थे। तो गुरिल्ला वार टेक्निक को हम देखेंगे कि फिर से इमर्ज कर रहा है ये। इसके बाद देखिए, बाजीराव बहुत, जैसे कि हमने कहा, हाईली एम्बिशियस था, तो इसने मराठाओं के साथ, मराठाओं की जो आर्मी थी इसकी, जो स्ट्रॉन्ग बना ली थी इसने, उसको यूज करके इसने बार बार मुगलों पर, जो मुगल वो उस समय तक डिक्लाइनिंग फेज में थे, जो छोटे-छोटे एरिया उनके पास सीमित होते चले जा रहे थे, तो उन पर बार-बार अभियान करता है, कैंपेन करता है। और कहा जाता है कि पहले तो उसने जो पर्टिकुलर एरिया वगैरह थे जो साउथ के, उनकी जो चौथ मिलती थी, जो वसूली मिलती, रेवेन्यू मिलता था, उसके लिए मजबूर किया देने के लिए। साथ ही साथ सेकंड फेज में उसने जो पर्टिकुलर जो एरिया थे उन सब पर भी कब्जा करता चला गया। तो ये समझिए वो समय कब है जब मुगल एम्पायर थोड़ा स्ट्रांग नहीं थे, वीक हो चुके थे, तो मराठा इमर्ज कर रहे थे। हमने पहले भी आपसे बार बार डिस्कस किया इस बात को। तो धीरे धीरे करके इसने एक बड़ा सा एम्पायर स्टेब्लिश कर लिया। आगे देखते हैं हम क्या है। देखिए, बाजीराव के टाइम में ही एक बड़ा एरिया जैसे कि मालवा है, गुजरात है, बुंदेलखंड, ये पर्टिकुलर ये सब एरिया जो है, समझ गए, धीरे धीरे ये पूरा रूल करता चला गया। और ये देखिए इस टाइम के पूरा का पूरा लगभग जो ऑरेंज टाइप में मैप में देख रहे हैं आप, वो सारे एरिया बाजीराव के टाइम में इसके अंडर में आ गई थी। और इसी के टाइम में जो मराठाओं की फैमिली थी, जैसे गायकवाड़ हैं, सिंधिया हैं, जो आज भी आप सुनते हैं माधवराव सिंधिया वगैरह हैं, उनके आज हमारे मिनिस्टर भी हैं सिंधिया। तो सिंधिया, गायकवाड़, भोसले जो भी मराठा फैमिली थी, उन्हें जो प्रसिद्धि थी, प्रोमिनेंस मिला था, वो इसी के टाइम में मिला था। धीरे धीरे ये अपने आप को भी धीरे इमर्ज कर रहे थे। इन्हें लगता था कि मुगल जब जा रहे हैं तो हम भी थोड़ा सा अपना एम्पायर स्टेब्लिश कर सकते हैं। तो ये पॉइंट हम याद रखेंगे। साथ ही साथ ये देखिए बाजीराव का कॉन्फ्लिक्ट हमेशा निजाम उल मुल्क से होता था। निजाम उल मुल्क को थोड़ा रिकैप कर लेते हैं। याद कीजिए जब हम मोहम्मद शाह को डिस्कस कर रहे थे तो उनका रूलर, उनका जो वजीर था, सॉरी वजीर जो था, उसने साउथ इंडिया में जाकर हैदराबाद में निजाम उल मुल्क ने हैदराबाद राज्य की स्थापना की थी, स्टेब्लिश किया था। यही निजाम उल मुल्क बार बार बाजीराव के लिए प्रॉब्लम बन रहा था, क्योंकि बाजीराव गुरिल्ला वार कर रहा था, फेस टू फेस वार नहीं कर रहा था। ऐसे कंडीशन में निजाम उल मुल्क उसे कभी भी पूरी तरह से समझ ही नहीं पाए कि उसके पास कितनी आर्मी है, कितना स्ट्रांग है वो, कितना वीक है। और बार बार दो बार मैदान में वॉर बैटल में इनका सामना हुआ और दोनों के दोनों बार देखते हैं कि निजाम उल मुल्क की हार होती है। और जो चौथ और सरदेशमुखी था डक्कन का, प्रोमिनेंस का, उन्हें ये बार बार उन्हें देना पड़ता है। याद किया हमने थोड़ा पहले एक मूवी को याद किया था, बाजीराव मस्तानी मूवी में आपने देखा होगा कि कैसे निजाम उल मुल्क को बाजीराव हराता है। ये थोड़ा सा रिकॉल करने के लिए थोड़ा आसान होता है, चीज़ों को आप जब समझते हैं, अपने आसपास के लाइफ की चीज़ों से जोड़ लेते हैं तो आपके लिए रिकॉल करना आसान होता है। तो कभी-कभी मूवी जो हमारी होती है वो भी कभी हमारे एग्जाम्स के कोई क्वेश्चन सॉल्व करा देती है। तो ये पॉइंट हम देखेंगे। तो निजाम मुल्क मुल्क वाला सेक्शन हमने देख लिया। अब जब निजाम उल मुल्क को बार बार ये हरा दे रहा था तो बाजीराव को ये लगा कि पूरे के पूरे इंडिया पर, पैन इंडिया जो एम्पायर है, जो मुगल कर रहे थे, वैसा रूल कर सकता है, इसलिए वो आगे बढ़ता है। यहाँ पर देखिए 1733 तक आते आते जो जंजीरा था, जंजीरा जो करंट वाला जो आप गोवा वगैरह, मारमा गोवा वगैरह ये सब देख रहे हैं, इसके ऊपर वाला हिस्सा जो है, इन सब चीज जगह पे एक सीधी फैमिली रूल कर रही थी। तो इन सीधियों को भी इसने हराया और इन्हें मेन लैंड से बाहर भगा दिया। कहा जाता है धीरे धीरे यहाँ पर अब अब इसे लग रहा था कि इसके पास एक स्ट्रॉन्ग आर्मी हो चुकी है और वो सबको हरा सकता है। इसी कंटेक्स्ट में देखिए जो यहाँ पे पुर्तगीज थे, जो करंट वाला हमारा गोवा, मारमा गोवा इलाका है, जैसे सलसेट वगैरह है, यहाँ पर पुर्तगीजों के साथ भी इसका कॉन्फ्लिक्ट होता है। और पुर्तगीज उस समय नए नए आए थे, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं कर पाए थे अपने आप को। दूसरी तरफ पुर्तगीजों का जो था ब्रिटिशर्स से भी कॉन्फ्लिक्ट हो रहा था। तो ऐसे में बाजीराव ने पुर्तगीज को सेलसेट और बसिन में जो उनके एरिया में था, बलसेट वगैरह, सेलसेट वगैरह, सॉरी, सेलसेट और बसिन जो पुर्तगीज, पुर्तगीज के अंडर में था, उन्हें कैप्चर कर लेता है। फिर भी पुर्तगीज उस समय तक इतने भी कमज़ोर नहीं थे कि बाजीराव उन्हें हरा दे। तो जो वेस्टर्न एरिया था, वेस्ट कोस्ट था, जो पर्टिकुलर ये वाला है, इस एरिया में फिर भी वो सीमित रहे और बाद में देखेंगे कैसे फिर उन इमर्ज करेंगे अपने आप को। तो यहाँ पर इसने अपने आप रूल एस्टेब्लिश कर लिया। देखिए आगे, देखिए जब बाजीराव की 1740 में डेथ हुई तो वो 20 इयर्स तक रूल कर चुका था। 20 इयर्स में इसने जो पर्टिकुलर जो मैप में आप देख सकते हैं, ये पूरा का पूरा एरिया लगभग लगभग अपने अंडर में कर लिया था। हैदराबाद उसके ऑलरेडी सरदेशमुखी चौथ दे रहे थे, साइड में जो नीचे वाला एरिया था यहाँ, फिर ये बंगाल वाले भी बाद में देखेंगे इसका जो सक्सेसर होगा इनसे भी उड़ीसा वाला एरिया छीन लेगा। पर्टिकुलर जो समझिए कि एक पैन इंडिया वाला जो कॉन्सेप्ट जो बाजीराव फर्स्ट ने सोचा था वो अपना एस्टेब्लिश कर चुका था और मराठाओं को एक छोटे से राज्य से एक किंगडम में, एक एम्पायर में एस्टेब्लिश कर दिया था। जो वो सोचा था कि एक एम्पायर एस्टेब्लिश करेगा, सेम मुगलों की तरह इसने एम्पायर एस्टेब्लिश कर ली। मुगल उस समय तक छोटे एरिया में सिमट चुके थे, इस पर्टिकुलर एरिया में थे। देखिए ये वो समय है जब एक तरफ ब्रिटिशर्स भी अपने आप को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, दूसरी तरफ हमने पहले भी कहा था जो अहमद शाह अब्दाली वाला एरिया था वो भी बार बार इन्वेजन कर रहा था और लूट खसोट मचा रहा था, और साथ ही साथ तीसरा मराठा। तो ये तीन शक्तियों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट होना स्टार्ट होगा और देखेंगे कि कौन विजयी होगा, कौन विनर होगा और कौन इंडिया पर रूल करेगा। तो ऐसे कंडीशन में 1740 में जब इसकी डेथ हो जाती है बाजीराव की, तो इसका सन जो बालाजी बाजीराव था, जिसे ऑल्सो नोन एज, जिसे नाम हम, जो बेसिक नेम हम जानते हैं, जिसे नाना साहब के नाम से जानते हैं, ये नाना साहब रूल करना स्टार्ट करता है। और 1740 से लेकर 1761 तक अप्रॉक्स समझिए 20 ईयर्स तक ये रूल करता है और ये दो कदम अपने फादर से आगे बढ़ता है। इसके फादर ने जो रास्ता इसे दिखाया था, समझाया था कि पूरे एरिया पर और एक्सपेंस करना है, एक्सपेंशन पॉलिसी जो उनकी थी उसे और बढ़ाता है। अब जो उड़ीसा उड़ीसा वाला इलाका थे बंगाल के टाइम में, हमने याद कीजिए बंगाल हम मुर्शिद कुली खां वाला डिस्कस कर रहे थे, उस समय भी हमने देखा था कि कैसे मुर्शिद कुली खां को मराठाओं के एरिया देना पड़ा था, अवधों को कुछ एरिया देना पड़ा था। तो नाना साहब के टाइम में पूरा का पूरा एरिया और एक्सपेंशन होता है। तो अगले वीडियो में हम आपके साथ जो नाना साहब से रिलेटेड टॉपिक होगा उसे डिस्कस करेंगे। उसके बाद लास्ट हम देखेंगे कैसे मुगल पूरे मुगल सॉरी मराठा जो थे पूरी तरह से डिक्लाइन हो जाते हैं। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thanks for watching.
Current Affairs by Forum IAS is an all-in-one program that covers the dynamic aspect of the syllabus from both prelims and mains perspective. Last year, we have helped more than 100 students crack IAS with our current affairs classes.